दुनिया में दो तरहा के लोग होते हैं गिनर्स एंड लूजर एए बेटरी चल निकल इज़र से चल लेकिन जिन्दगी हर लूजर को एक मौका ज़रूर देती तुछ है मारूम नहीं कि तुने किसका नुपसान किया है फिल्म लायन किसकी स्ट्रॉगल की स्टोरी है चार साल बात के इंखान अपना थ्रोन वापस लेने को तयार है नमस्कार स्वागत है आपका बॉलीग्राज स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ स्वातितेवारी तो हमने ये बहुत बार सुना होगा और बहुतों को experience करते भी देखा होगा और साथ ही खुद भी experience किया ही होगा कि हम अपने बच्पन में first चीज जो भी सीखते हैं वो अपने parents से ही सीखते हैं सुनो जिन्दगी रफतार पकड़ चुकी है वक्त ने भी कभी रुखना नहीं सीखा फिर तुम क्यों रुके हो ऐसे रुक कर क्या साबित करना चाहते हो अब आप सोच रही होंगे कि मैंने ये कोट यहां क्यों बोला है और मैं इसे कैसे film lion से connect करूंगे ये कोट हम सब को बस ये बताना चाहता है कि जिन्दगी वक्त कभी किसी के लिए नहीं रुकते हैं वो अपने हिसाब से चलते रहते हैं दिन ढलते रहते हैं किसी के आने या चले जाने से इसे कोई फर्क नहीं पड़ता है और ये आपको film lion में भी देखने को मिल जाएगा film lion में मुफासा अपने सन सिंबा को वच्पन से ही वो चीजे सिखाना चाहता है जो उसे आगे चलके काम देगा जब वो king बनेगा film में मुफासा और सिंबा को बहुत सारी problems का सामना करना पड़ता है film lion सिंबा की स्ट्रॉगल की स्टोरी है शारूख खान के सन आरेन खान ने जब से film lion के जरिये धमाकेदार डेब्यू किया है तब से हर जगा उनीके चर्चे हो रहे हैं आरेन की दमदार और बुलंद वोइस को सुनकर जहां किंग खान के फैंस काफी खुश है वहीं आरेन के डेब्यूद से पूरा बॉलिवूद ही ज्यूम उठा है बॉलिवूद स्टार्स आरेन के डेब्यूद से इतने खुश है कि उन्होंने आरेन को शारुक से बेटर बताया जी हां सिंबा के रोल को वोइस देने वाले आरेन खान ने पूरे बॉलिवूद को अपना फैन बना लिया है और इस मामले में अपने फादर किंग खान को भी पीछे छोड़ दिया है बॉलिवूद इंडस्ट्री के सभी आक्टर्स और आक्टरिस ने आरेन को वेलकम किया और साथ ही उनकी वोइस ओवर की भी काफी तारीफ की शारुख खान ने ट्वीट करके सब को आरेन और सिंबा के बिहाफ में थैंक्यू कहा आप हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा कि आप कितने एक्साइटेड है फिल्म लायन से डेब्यू कर रहे आरेन खान के वोइस ओवर को इंजॉय करने के लिए जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि साउथ के डिरेक्टर अतली कुमार बॉलिवूट के किंखान के साथ बहुत टाइम से काम करना चाहते थे और साथ ही किंखान भी साउथ के किसी बड़े डिरेक्टर के साथ काम करना चाहते थे और जैसे ही दोनों को टाइम मिला वैसे ही इनोंने फिल्म लायन पे काम करना स्टार्ट कर दिया फिल्म लायन में शारुख खान और आरेन के साथ अस्वानी शरनाज पातल अशनित कौर श्रियस तलपड़े और आशीश विध्यारती फिल्म में वोईसोवर करते नजर आएंगे फिल्म लायन के टीजर को देखने के बाद शारुख खान के फैंस बहुत एकसाइटेड हो गए हैं फिल्म लायन को देखने के लिए और साथ ही ये चानने के लिए कि शारुख खान आरेन की जोड़ी और शारुख खान अतली की जोड़ी क्या कमाल करती है अब देखना ये है कि King Khan अपने comeback से अपनी throne वापस लेने में कितने कामियाब होते हैं आपको क्या लगता है कि अशारु खान अपने throne वापस लेने में कितने कामियाब होंगे और कितने नहीं इत्वाक की बात ये है कि Film Bollywood में भी 19 July 2022 को रिलीस होगी और जैसे कि हमने आपको बताया था कि Film United States में भी 19 July 2019 को रिलीस की गई थी Film Lion और इससे जड़ी facts और real life incidents को और जानने के लिए जुड़े रहे हमारे चानल Bollygrass Studios से फिल्हाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही हम फिर मिलेंगे और interesting वीडियो के साथ आप सभी तब तक खुश रहें, सेफ रहें और वीडियो को लाइक, शेर और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें